कुछ पुरानी बातें याद कर लीजिए पहले तो। हमने Magnetic Effect of Current यानी करंट के चारों ओर magnetic field होना, ये सबसे पहले किसने देखा था? <clears throat> करंट के चारों ओर magnetic field का होना ऑर्स्टेड ने देखा था। हमने बताया था कि एक्चुअली हुआ यूँ कि वो करंट फ्लो कर रहे थे, मैं बैटरी नहीं लगा रहा हूँ जानबूझ करके, चले लगा देता हूँ। वो करंट फ्लो कर रहे थे ऐसे, और <clears throat> इसके बगल से एक चार्ज को मूव कराया होगा उन्होंने, उन्होंने तो क्या मैग्नेटिक निडल रखी थी, तो चार्ज को मूव कराया। बताइए ये जो करंट कैरिंग कंडक्टर है इसके चारों ओर इलेक्ट्रिक फील्ड है। अगर किसी सर्कुलर इसमें लूप में करंट फ्लो हो रही है तो क्या इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड है? यस और नो? इस <clears throat> में, इस सर्किट में करंट फ्लो हो रही है, क्या इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड है? क्यों? इलेक्ट्रिक फील्ड किसकी वजह से है, किसकी वजह से होता है? इसमें नेट चार्ज कितना है? नेट चार्ज कितना है? अरे भाई नेट चार्ज जीरो है। नेट चार्ज कितना इसमें है? जीरो है। आपने जो लोहे का वायर लिया था उसमें जितने इलेक्ट्रॉन थे उतने ही तो प्रोटॉन थे, तो आपने जब बैटरी से जोड़ा था तो क्या अलग से इलेक्ट्रॉन आए थे? नहीं, उसी के <coughs> बैटरी ने क्या किया था, उसी के इलेक्ट्रॉन को रोटेट कराया था। समझ में आ रही बात? ये कंफ्यूजन जानबूझ कर हमने पूछा है। देखिए जब किसी क्लोज सर्किट में, क्लोज सर्किट में करंट फ्लो होती है, आप वहां बाहर से कोई चार्ज नहीं देते, इसलिए बैटरी के पास चार्ज होता ही नहीं है। बैटरी क्या करती है, केवल आपके वायर में जो चार्ज होता है उसको यूनिडायरेक्शनल फोर्स दे करके एक डायरेक्शन में चला देती है और इलेक्ट्रॉन चलना शुरू हो जाते हैं। तो क्या अलग से कोई चार्ज आता है वहां पर? नहीं, तो नेट चार्ज जीरो होता है। ये बात मेरी सेटिस्फाई है आप? जबरदस्ती हाँ मत बोलिएगा। क्या अलग से कोई चार्ज इसको आपने दिया है? तो नेट चार्ज पहले कितना था, अभी भी जीरो है। तो यहां पर कोई नेट चार्ज नहीं होता है, इसलिए यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होता है। आपने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पढ़ ली अभी नहीं पढ़ी है? ईएम वेव पढ़ी होगी ना। तो वहां जब, जब फ्री चार्ज होता, देखिए ध्यान से, सावधान, अगर कोई चार्ज किसी सर्किट में मूव कर रहा है, वो मूव नहीं कर रहा है, वो किसी कंडक्टर में था, अपने प्रोटॉन के साथ कुर्सी डाल के इलेक्ट्रॉन चल रहा था, चाय नाश्ता कर रहा था, आपने जबरदस्ती उसको ताकत लगा, लगा करके उसको घुमा दिया था, लेकिन उस सर्किट में प्रोटॉन भी है और उस सर्किट में इलेक्ट्रॉन भी है, अभी भी नेट चार्ज जीरो है, बस इलेक्ट्रॉन ने काम शुरू कर दिया है कि वो थोड़ा काम करता है बस। तो नेट चार्ज जीरो है, इसलिए यहां कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है। अगर कोई फ्री चार्ज होता वहां तो इलेक्ट्रिक फील्ड होता। समझ में आ रही बात नहीं आ रही? तो जब मैंने यहां पर कोई charge particle भेजा होगा तो हमने देखा charge particle यहां मूव कर गया, तो charge particle आप जानते हैं इनर्शिया कहती है कि जो प-, कोई बॉडी अगर किसी बॉडी में कुछ भी हो, चार्ज हो चाहे जो हो, अगर वो सीधे चल रही है तो तब तक अपने पाथ से डेविएट नहीं होगी जब तक कोई फोर्स उस पर ना लगे। तो इसका मतलब कोई ना कोई है जो इस पर फोर्स लगा रहा है। उस समय इलेक्ट्रिक फोर्स तो था नहीं क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ है नहीं, तो उस समय जो, अ, ऑस्टेड साहब ने बताया था उसको हम ज्ञात था हमको, तो हमें magnetic field मालूम था, तो magnetic field यहाँ पर रह-, रहता है। ठीक है, बता दिया गया था आपको, समझ में आ रही बात? ये कंफ्यूजन दूर हो गया आपको कि वहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होता है, नेट चार्ज जीरो होता है। यानी अगर आपसे क्वेश्चन में पूछूं कि किसी सर्किट में करंट फ्लो हो रही है, वहां से एक charge particle गुजरा और अपने रास्ते से डेविएट हो गया because of any force, तो that force acting on the particle was due to which field? Electric field, magnetic field, gravitational field. होगा तो ग्रेविटेशन फील्ड भी वहां पर, लेकिन वो नेग्लिजिबल होगा। तो electric field was absent there. और 90% आप वहां पर, अच्छा एक जगह लिख दिया हमने मैग्नेटिक एंड इलेक्ट्रिक फील्ड, तो आप फट से टिक क्या लगाएंगे? Magnetic and electric field, but electric field was absent there. ठीक है, अब लिखिए force on a charge moving in a magnetic field, force on a charge moving in a magnetic field. देखिए हमने एक charge particle लिया, उस चार्ज की वैल्यू क्यू थी और उसको v velocity से हमने B magnetic field में रोटेट करा दिया और हमने उस पर फोर्स एक्सपीरियंस किया, एक्सपीरियंस किया, ये हमारा एक्सपीरियंस था। हमने पहले क्या किया, V same कर दिया, B दो कमरे लिए, दो चैम्बर लिए, वहां पर B same था, दोनों चैम्बर में हमने दो charge particle मूव कराए और दोनों की सेम velocity दी और वो charge particle कहीं पर हिट हुए तो जो फोर्स उन्होंने वहां ट्रांसफर किया उसको मेजर किया, तो हमने देखा दोनों फोर्स अलग-अलग थे, दोनों चैम्बर में magnetic field सेम था, V same था, लेकिन फोर्स तभी अलग-अलग थे क्योंकि दोनों के चार्ज अलग थे। तो जिसका चार्ज ज्यादा था उसने फोर्स ज्यादा ट्रांसफर किया, तो इसका मतलब हमने ये प्रूफ कर दिया कि force was proportionate to charge, जितना ज्यादा चार्ज होगा उतना ज्यादा फोर्स लगेगा। फिर हमने दो चैम्बर लिए, सेम चार्ज दिए, सेम magnetic field दी, अब velocity चेंज कर दी, तो जिसकी velocity ज्यादा थी उसकी velocity को हमने देखा, तो जितनी velocity ज्यादा होगी उस पर फोर्स ज्यादा होगा। फिर हमने दो चैम्बर लिए, दोनों में चार्ज सेम भेजे, दोनों सेम velocity से भेजा, अब हमने बी चेंज कर दिया, तो जिसका बी ज्यादा था उसने फोर्स ज्यादा एक्सर्ट किया, तो यानी कि फोर्स क्यू पर डिपेंड करता है, वी पर करता है और बी पर करता है। तो F is equal to Q V B होता है। अब आप कहेंगे साहब प्रोपोर्शनेट में K भी होता है, चूंकि हम K की वैल्यू यहां पर 1 ले लेते हैं, तो K की वैल्यू यहां 1 ले ली गई है, तो F is equal to Q V B. आपको इतना डिटेल नहीं देना है आपको, ये मैं आपको समझाने के लिए समझा रहा हूं, इसे डिटेल में लिखना है कि हमने चैम्बर में भेजा या भेजा, तो पूरा एग्जामिनर कहेगा तो चैम्बर में भेजते रहोगे, आप डायरेक्ट लिखिएगा।
और इसका जो फॉर्मूला था Q V B sine theta, अगर थीटा एंगल से भेजते हैं, डायरेक्ट बता रहा हूं, तो ये हो जाएगा क्यू वी क्रॉस बी। हमने क्यू वी साइन थीटा क्यों लिखा? देखिए एक्चुअली हमने एक एक्सपीरियंस किया कि फोर्स की जो डायरेक्शन थी वो magnetic field और velocity दोनों के परपेंडिकुलर थी। magnetic field और velocity अगर दो वेक्टर क्वांटिटी हो, यहां वी भी वेक्टर है और बी भी वेक्टर है, अगर दो वेक्टर क्वांटिटी हो और दोनों के इफेक्ट की वजह से, दोनों के इफेक्ट की वजह से जो तीसरी क्वांटिटी मिलती है, अगर वो तीसरी क्वांटिटी दोनों के परपेंडिकुलर हो तो वहां पर कौन सा प्रोडक्ट लगता है? जरा याद करिए इलेवेंथ क्लास में दो वेक्टर आपको पढ़ाए गए होंगे, एक ए वेक्टर था और एक बी वेक्टर था। जब आप ए क्रॉस बी लिखते थे तो आपको एन कैप मिलता था, याद है ना? तो F is equal to Q V cross B। तो F की डायरेक्शन कैसे हम निकालें, फोर्स की डायरेक्शन कैसे निकालें हम, पहले इसको नोट कर लीजिए फिर हम बात करते हैं। आप डायग्राम कैसे बनाएंगे, तीन एक्सिस बना दो यहां पर, एक्स वाई जेड, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है। वाई एक्सिस के अलांग आप magnetic field दिखा दीजिएगा और charge particle को आप magnetic field से थीटा एंगल पे मूव कराइए तो जो फोर्स लगेगा वो जेड एक्सिस के अलांग लगेगा। और अगर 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 सेकेंड केस आप पहले ये बना लीजिएगा, सेकेंड केस में क्या करेंगे, ये वी हटा देना, पार्टिकल को ऐसे मूव कराइएगा एक्स के अलांग, ये बी के अलांग, तो फोर्स इधर लगेगा ऐसे, इस प्रकार से। अब इसकी डायरेक्शन कैसे निकाली जाए, लिखिए direction of B, direction of B and unit of B. हम ये मान के चल रहे हैं कि आपको पढ़ाया गया है, रिवीजन हो रहा है, थोड़ा सा स्पीड है, जहां कंफ्यूजन हो डिस्कस कर लीजिएगा। Direction of B and unit of B. पहले डायरेक्शन के बारे में बात करते हैं, sorry direction of F. Force की डायरेक्शन निकालने का तरीका क्या होता है, देखिए अगर आप मैग्नेटिक रूल से जाएंगे तो लेफ्ट हैंड रूल लगाइएगा। आपने फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल पढ़ा होगा, आप क्या रूल होता है कि लेफ्ट हैंड, हाँ यही वाला है, लेफ्ट हैंड में क्या करेंगे, एफ बी आई, यही था ना, फोर्स, magnetic field और आई, तो लगभग वही रूल यहां लगा दीजिए। अंतर यह होगा कि आई को आप क्या मानेंगे, velocity, velocity मानेंगे। किसकी velocity मानेंगे, किसकी तरफ इसको रखेंगे, पॉजिटिव चार्ज की तरफ या नेगेटिव तरफ?
आई जिधर जाता है उधर कौन सा चार्ज जाता है, पॉजिटिव या निगेटिव? हाँ, पॉजिटिव जाता है ना, तो ये पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा, ठीक है। एफ बी आई ही हम लगा रहे हैं यहां पर, ये बी है magnetic field, ये आई है, लेकिन अब चूंकि यहां पर तो आई है नहीं, यहां तो आप कह रहे हो मूविंग चार्ज है, तो आप रूल यही लगाओ, मूविंग चार्ज की डायरेक्शन में जो करंट की डायरेक्शन थी आपकी मिडिल फिंगर की, उसको मूविंग चार्ज की डायरेक्शन में रख दीजिए। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा कि करंट जिधर चलती है उधर पॉजिटिव चार्ज चलता है, तो नेगेटिव चार्ज चलेगा तो इसको आपको पलटना पड़ेगा, ठीक है, और ये आपका एफ हो जाएगा। तो ये तो एफ की डायरेक्शन निकालने का तरीका हो गया। अच्छा, अगर आप चाहो तो क्रॉस प्रोडक्ट से भी आप निकाल सकते हो। क्रॉस प्रोडक्ट निकाल, क्रॉस प्रोडक्ट के डायरेक्शन को निकालने के लिए आपको कौन सा मेथड बताया गया है, कौन सा मालूम है? राइट हैंड पाम रूल मालूम है ना? क्रॉस प्रोडक्ट क्या तरीका होता है? ए क्रॉस बी की डायरेक्शन निकालने का तरीका बताइए, वो भूल जाइए, आई जे की एक बात नहीं कर रहा हूं। अगर मैं आपसे कहूं ए क्रॉस बी है कोई वेक्टर, आपको उसकी डायरेक्शन निकालनी है, तो ए क्रॉस बी की डायरेक्शन निकालने का तरीका क्या होता है? हम्म, ये अंगूठा समझ आई बात नहीं आई? अब जरा सावधान, तो यहां पर फोर्स की डायरेक्शन निकालने का जो तरीका आप चाहो तो वेक्टर रूल से लगा दो जो सबसे सस्ता होता है, और आप चाहो तो ये रूल लगा दो, ये थोड़ा इसे इसे करना पड़ेगा, बड़ा हौच पौच है, जैसा आप चाहे। अब मैं आपसे डायरेक्शन पूछ रहा हूं, ये नोट कर लिया? तो डायरेक्शन निकालने का मेथड समझ में आ गया, या तो लेफ्ट हैंड रूल और या तो राइट हैंड रूल। कौन सा? वेक्टर प्रोडक्ट का रूल, वो यहां लिखेंगे नहीं आप। अच्छा, जरा इसकी यूनिट के बारे में बात करते हैं। Unit of B, unit of B, देखिए वैसे तो हम इससे भी निकाल सकते हैं, एफ अपान क्यू वी से, वो भी निकल सकता है। दूसरी इसकी टेस्ला होती है, इसकी जो एसआई यूनिट होती है वो टेस्ला होती है, टेस्ला। आगे चल के यूनिट्स और बनेंगी जहां से डायमेंशन हम निकालेंगे। और इसकी सीजीएस यूनिट जो होती है, जो शुरुआत में बनाई गई थी वो गॉस थी, और शायद वन टेस्ला टेन पावर फोर गॉस होता है शायद। One tesla is equal to ten power four gauss, one tesla is equal to ten power four gauss या one gauss is equal to ten power minus four tesla. Actually में शुरुआत में जो यूनिट बनाई गई थी ये अर्थ के magnetic field को देख के बनाई गई थी, वो सीजीएस यूनिट थी, ठीक है। कुछ चीजें और लिख लीजिएगा जो कि शायद एनसीईआरटी में लिखी है, मैं देखा नहीं है। Magnetic field near the surface of earth, Magnetic field near the surface of earth, earth के सरफेस के नजदीक लगभग ten to power minus five tesla magnetic field होता है, यानी तकरीबन 0.1 गॉस इतना होता है तकरीबन। ह्यूमन बॉडी में भी magnetic field होता है, magnetic field inside the human body, ये वैल्यू याद भी रखिएगा, ये शायद एनसीईआरटी में लिखी हुई है। ह्यूमन बॉडी ये तकरीबन ten to power minus ten tesla होता है, <clears throat> ten to power minus ten tesla होता है। हमारी बॉडी में magnetic field है, सही बात है। आप जानते हैं कि बहुत सारे डॉक्टर्स मैग्नेटोथेरेपी करते हैं। हमारे जो ब्लड सर्कुलेशन होता है तो वो, वो magnetic field की वजह से भी चलता है, तो कभी-कभी अलाइनमेंट गड़बड़ हो जाता है जिसमें न्यूरो प्रॉब्लम आ जाती है, जिसको कि कुछ लोग कहते हैं पैरालाइज भी हो जाते हैं, उस थोड़ा उसका कारण भी होता है इलेक्ट्रिक और magnetic field की वजह से। तो वो मैग्नेट लगा करके हमारी बॉडी के magnetic field को अलाइन करते हैं, तो ये magnetic field ह्यूमन बॉडी में होता है। अच्छा, एक वर्ड मैं बोल रहा हूं इंटरस्टेलर स्पेस, इसका मतलब समझ आया? पहले इसका मतलब बताएं फिर हम बताएं। यहां लिख दीजिएगा magnetic field in interstellar space, इसका मतलब समझ में आता है? इंटरस्टेलर स्पेस जानते हैं आप, इसका मतलब जानते हैं आप? समझिएगा जरा ध्यान से। हम अर्थ पे हैं, अर्थ का अपना magnetic field है। जैसे जैसे अर्थ से दूर जाओगे magnetic field कम होगा या ज्यादा होगा? कम होता जाएगा। ठीक है, आंसर देते रहा करिए, कम होता जाएगा। लेकिन जैसे जैसे दूर जाएंगे एक दूसरा सैटेलाइट भी है वहां पर, दूसरा सैटेलाइट कहिए या प्लेनेट कहिए, उसका भी अपना magnetic field है, ठीक है, वो भी वहां पर है और अर्थ का भी है। एक ऐसी जगह आती है जहां पर दोनों एक दूसरे के magnetic field को बैलेंस करते हैं, मिनिमाइज कर देते हैं, उसको कहते हैं इंटरस्टेलर स्पेस। समझ में आई बात नहीं आई? मतलब हमारा magnetic field है, तुम्हारी बॉडी का magnetic field है, हम अपनी बॉडी से दूर जा रहे हैं, अब खुद नहीं जा सकते मान लेते हैं, तो जहां पर दोनों के स्पेस, वो ऐसा, ऐसी दो प्लेनेट के बीच की ऐसी जगह जहां magnetic field सबसे कम होता है because of the magnetic effect of both planet, दोनों एक दूसरे को क्रॉस करते हैं, उसको कहते हैं inter, inter, sorry, interstellar space. इसका magnetic field तकरीबन ten to power minus twelve tesla होता है।
सबसे ज्यादा magnetic field कहां होता है? मैक्सिमम magnetic field कहां पे होता है? न्यूट्रॉन स्टार पे होता है। नाम सुना है आपने, तो लिख लीजिएगा strongest magnetic field, strongest magnetic field in neutron star ten to power eight tesla होता तकरीबन न्यूट्रॉन स्टार। इसका नाम सुने हैं आप, आप क्या है नहीं, कहीं कहीं पर आपने पढ़ा होगा, मैं न्यूट्रॉन स्टार बता देता हूं क्योंकि ये कंसेप्ट है आपके यहां बुक में कंसेप्ट ये है, लेकिन आपको न्यूट्रॉन स्टार नहीं पढ़ना है, मैं बता देता हूं। जब किसी स्टार की एनर्जी खत्म हो जाती है, स्टार की एनर्जी खत्म हो जाती है तो उसके जितने बॉन्ड वॉन्ड सब टूट जाते हैं, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन सब मिल जाते हैं, सब कुछ खत्म हो जाता है, केवल न्यूट्रॉन बचता है। तो पूरा का पूरा जो स्टार होता है वो एक जगह आके कंसंट्रेट हो जाता है, पूरे मास एक जगह कंसंट्रेट हो जाते हैं और केवल उसमें न्यूट्रॉन रहता है, यानी उसकी एनर्जी कितनी होती है, खत्म। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? जब एनर्जी खत्म तो उसकी जितने बॉन्डिंग होती है स्टार की सब टूट जाती है, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन खत्म हो जाते हैं, मिल जाते हैं सब आपस में, सब जितने बॉन्ड सब खत्म हो जाते हैं, केवल न्यूट्रॉन बचता है और वो पूरा का पूरा स्टार छोटा होकर के एक छोटी जगह पे आ जाता है। तो चूंकि बहुत छोटी जगह पे मास इकट्ठा हो गया है, तो जो जिस जगह से वो खिसक के आता है उस जगह एक बहुत स्ट्रांग magnetic field बनता है, जिसको कि न्यूट्रॉन स्टार कहते हैं। समझ में आया न्यूट्रॉन स्टार क्या होता है? ठीक, इसको जरूरत आपको नहीं है, लेकिन कभी-कभी बोर्ड में पूछा जाता है कि ये magnetic field कहां पर कितना होता है, कहां पर सबसे ज्यादा होता है। हम लैब में अपने magnetic field क्रिएट कर सकते हैं, तकरीबन टेन टू पावर मतलब वन टेस्ला तक क्रिएट कर सकते हैं। अगर लैब में हम क्रिएट करना चाहें तो लैब में हम magnetic field वन टेस्ला तक क्रिएट कर सकते हैं, मतलब अर्थ के magnetic field का करीब एक लाख गुना हम magnetic field क्रिएट कर सकते हैं। खैर वो हो गया काम। अब जरा समझिएगा, एक नोट लिखिए, बहुत जल्दी तो नहीं बता रहे हम, मैं ये मान के चल रहा हूं कि आपका पढ़ा हुआ है इसलिए थोड़ा जल्दी हो सकता है। एक नोट लिखिए, देखो जरा ध्यान से। आप कह रहे हो कि magnetic field में कोई चार्ज जाता है तो force लगता है, अगर V zero हो जाए तो, तो force कितना होगा? जीरो। यानी magnetic field तभी force लगाता है जब कोई charge particle उसके फील्ड से में चलना शुरू करता है। जैसे कुत्ता होता है ना, चुपचाप खड़े हो जाओ काटता नहीं है, तो ये तभी काटता है जब कोई charge particle चलता है। बोले चुपचाप बैठे रहो, हम नहीं काटेंगे। दूसरी चीज, अगर थीटा जीरो हो जाए, जीरो बोले तो magnetic field क्या करना चाहता है? उस चार्ज को अलाइन नहीं करता है, उस चार्ज को सर्कुलर पाथ मूव कराता है। अगर कोई charge particle magnetic field की डायरेक्शन में ही मूव करेगा या एंटी पैरेलल जाएगा, जीरो हो या 180 डिग्री हो, तो force कितना हो जाएगा उस पर? तब भी जीरो होगा। तो दो केसेस में either the magnetic field, sorry, either the charge particle is parallel or anti parallel to the magnetic field, then force will not be act on the particle, and either the charge particle is rest in the magnetic field, तब भी उस पर कोई force नहीं लगेगा। <clears throat> अब जरा देखिए, motion of a charge particle in uniform magnetic field, motion of a charge particle in uniform magnetic field. अब ये तो मुझे जानकारी हो गई कि charge particle पर magnetic field की वजह से force लगता है। अब आप सोच रहे होंगे आपने यहां पर लॉरेंस नाम क्यों नहीं लिया? नहीं लिया ना, ये एक्चुअली Lorentz force तो है, लेकिन लॉरेंस ने कुछ और बताया था, इसलिए हमने यहां पर लॉरेंस का नाम नहीं लिया है। देखो ध्यान से, motion of a charge particle, motion of a charge particle in a uniform magnetic field, ये विजुअल है ना जो हम लिख रहे हैं। देखिए ये एक magnetic field है, मालूम है ना कैसा है ये? Perpendicular to the plane of paper, directed inward. Inward बोले तो नॉर्थ पोल किधर होगा? अंदर की तरफ। और एक charge particle इसमें मूव कर रहा है, हमने जानबूझ के ऐसे बना तो दिया है, लेकिन मैं समझाता हूं। देखो ये charge particle, मैं पॉजिटिव चार्ज ले रहा हूं प्लस क्यू, इधर की ओर मूव कर रहा है we velocity से, और ये magnetic field है। अब बताओ इस पर force कितना लगेगा और किस डायरेक्शन में लगेगा? F बराबर Q V B sine 90, क्योंकि यहां पर जो है किधर कौन सी अपने रूल लगाया, ये वाला लेफ्ट वाला, लेफ्ट हैंड रूल बड़ा टेढ़ा मेढ़ा करना पड़ता है। एफ बी आई ये है ना, ये आई है, charge particle इधर जा रहा है। देखो किताब में वी लिखा हुआ है, वी लिखते हैं, लेकिन अब चूंकि वी का मतलब अगर हम लेंगे तो इलेक्ट्रॉन के लिए डायरेक्शन चेंज हो जाएगी ना। तो देखिए इधर करंट, इधर charge particle जा रहा है, इधर ही डायरेक्शन आपकी हो गई करंट की, बी अंदर की तरफ है, अंगूठा इधर की तरफ है। अब देखो जरा, charge particle ऐसे मूव कर रहा है तो बार बार हमारा अंगूठा सेंटर तरफ आ रहा नहीं आ रहा है, तो इस पर जो फोर्स लगेगा वो हमेशा परपेंडिकुलर टू द मोशन लगता है। और आपने ग्रेविटेशनल फील्ड में पढ़ा है कि जब किसी बॉडी पे फोर्स हमेशा उसके चलने के परपेंडिकुलर लगे तो उस फोर्स का नाम क्या होता है? Centripetal force. और वो फोर्स किसी बॉडी को एक सर्कुलर पाथ में मूव करा, कराने की टेंडेंसी करता है। तो ये हमेशा एक सर्कुलर पाथ में मूव करता रहेगा we velocity से, और फोर्स हमेशा सेंटर की तरफ लगता रहेगा। अच्छा, जरा इसकी डायरेक्शन एक बार क्रॉस प्रोडक्ट से देख लीजिए। नहीं, आप ठीक फाइनल हो गए, देख लीजिए केवल। क्या हमने कहा V cross B, V cross B क्या तरीका होता है? वी की तरफ हथेली करिए, कर लिया, ठीक है। magnetic field किधर है? अंदर तरफ, तो उंगली अपने कर दिया अंदर तरफ, अंगूठा किधर है? तो फोर्स लग रहा नहीं लग रहा है? अच्छा, यहां पे आ जाओ, वी की तरफ हथेली, ये ऐसे आएगी ना हथेली, और ये magnetic field अंदर तरफ है, ये आएगा नहीं आया? ऐसे है ना magnetic field, समझ आ रही बात नहीं आ रही है? तो आप क्रॉस प्रोडक्ट से भी यहां लगा सकते हैं, ठीक है। लेकिन एक बात ध्यान रखिए, ये क्रॉस प्रोडक्ट राइट हैंड से होता है और जो मैग्नेटिक होता है लेफ्ट, वो लेफ्ट से होता है, ये ध्यान रखिएगा। और कहीं पता चला एग्जाम में लेफ्ट राइट भूल गए, ये बनाने लगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी। अच्छा, तो जब ये क्यूवीबी लगेगा और ये सर्कुलर पाथ में मूव करेगा, तो सर्कुलर पाथ में मूव करने के लिए इसको क्या चाहिए? Centripetal force. वो सेंट्रीपिटल फोर्स कौन प्रोवाइड करेगा? ये आपका Lorentz force करेगा। लॉरेंस का नाम ले लिया फिलहाल हमने, तो यानी ये किसके इक्वल होगा? M V square upon R. R को हम जानबूझ के कैपिटल मान रहे हैं, ये रेडियस ऑफ द पाथ है। तो यहां से अगर हम वी कैंसिल हो जाएगा तो वी की वैल्यू क्या आएगी? Q V upon, sorry radius निकालिए, वी क्यों निकाल रहे हैं, वी तो हमको मालूम ही है। तो रेडियस क्या हो जाएगा यहां से? रेडियस ऑफ द पाथ हो गया M V upon Q B. अब जरा ध्यान से देखिए, रेडियस किस बात पे डिपेंड कर रही है? velocity पे डिपेंड कर रही है, मास पे कर रही है, और ये क्यू पे कर रही है और बी पे कर रही है, है ना। यानी मेन ये रेडियस we पे कर रही है। एक बढ़िया सी बात अभी हम बताएंगे, थोड़ी देर बाद बताएंगे। तो रेडी यानी अगर कोई भी एक charge particle, कोई भी पार्टिकल जब बोला हमने, तो इसका मतलब हमने उसका क्यू फिक्स कर दिया है, उसका एम फिक्स कर दिया है, और magnetic field में एंट्री कर रहा है, बहुत तेजी से कर रहा है, तो क्या चेंज कर रहा है वो? velocity चेंज कर रहा है, तो उसको ज्यादा रेडियस के पाथ में घूमना पड़ेगा। तो हम कह सकते हैं कि यहां पर रेडियस प्रोपोर्शनेट टू velocity है, लेकिन अभी आगे और बात करेंगे। अच्छा, जब ये रोटेट करेगा तो इसका टाइम पीरियड क्या होगा? तो टाइम पीरियड का फार्मूला क्या होता है?
Distance upon velocity. चूंकि velocity तो v है और डिस्टेंस मेरे पास ये टाइम पीरियड के लिए टू पाई आर होगा, तो ये हो जाएगा two pi r upon v. R का मान रख दीजिए तो आएगा two pi upon v into R हो जाएगा M V upon Q B. V cancel कर दीजिएगा तो two pi M upon Q B. यानी टाइम पीरियड किस पर डिपेंड कर रहा है? वो रेडियस पर डिपेंड नहीं करता, वो रेडियस पर डिपेंड नहीं करता। अब प्रैक्टिकली आप सोचिएगा, आप मैंने velocity पर डिपेंड नहीं करता, वी भी गायब हो गया। आप कहेंगे साहब ये बताइए, <clears throat> हम ज़्यादा स्पीड से चल रहे हैं तो हम जल्दी से पहुंच जाएंगे, एपी वाजपेयी साहब स्कूटर से चल रहे हैं, धीरे धीरे चल रहे हैं, वो देर से पहुंचेंगे, तो दोनों का टाइम तो अलग अलग होगा। अगर velocity चेंज हो जाएगी तो टाइम तो अलग अलग होगा। चलिए मान लेते हैं फार्मूले में velocity नहीं आ रही है, फार्मूले में रेडियस नहीं आ रही है, लेकिन प्रैक्टिकली सोचिएगा अगर ज़्यादा स्पीड से कोई भी यहाँ पर चार्ज जाएगा तो कम टाइम लेगा, जल्दी पहुंचेगा। सही कह रहा हूं? तो ये तो गड़बड़ है फार्मूला। बोले नहीं गड़बड़ तो नहीं है, किताब में नहीं लिखा हुआ है, लेकिन प्रैक्टिकली समझिएगा गड़बड़ लग रहा नहीं लग रहा है। अरे भाई साहब velocity बढ़ाओगे तो आपको रेडियस भी बढ़ानी पड़ेगी। अगर वो चार्ज ज़्यादा velocity से जाएगा और, और उसको सर्कुलर पाथ में मूव करना, करना है तो उसको रेडियस भी तो बढ़ानी पड़ेगी। तो बात तो वही हो गई जाकर के, आप 100 किलोमीटर से जा रहे हो, एक घंटे में 100 किलोमीटर जा रहे हो, और हम एक घंटे में 10 किलोमीटर जा रहे हैं, और आपको 100 जाना है, हमको 10 जाना है, आपको घूम के आना है। बात समझ आ रही नहीं आ रही है? तो इस हिसाब से velocity बढ़ेगी तो रेडियस भी बढ़ जाएगी ना। अब इसकी अगर फ्रीक्वेंसी निकालें हम तो frequency n is equal to one upon time period, तो ये हो जाएगा Q B upon two pi M. तो ये आपके फार्मूले हैं कि when the charge particle move in a magnetic field then what will be its path. अगर पाथ है तो उसका रेडियस क्या होगा और उसका टाइम पीरियड क्या होगा, उसकी फ्रीक्वेंसी क्या होगी और किन किन बातों पर वो डिपेंड करेगा। अब जरा समझिएगा, नोट कर लिया। एक वर्ड आपने पढ़ा है स्पेसिफिक मास।
एक वर्ड आपने पढ़ा होगा स्पेसिफिक मास, पढ़ा है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये बहुत डिस्टर्ब करता है एग्जाम में। स्पेसिफिक मास पढ़ा है आपने, क्या होता है? चार्ट ने देखो ऐसा है, बुद्धि लिव्स ऑन द लिप्स, सुना है आपने कभी? लिप्स माने ये, बुद्धि lives on the lips. If I ask any question, you are बुद्धिमान, you vibrate your lips, you give the answer, you बुद्धिमान। हमें यहां है, यहां है और यहां पर नहीं है तो ठीक बात नहीं है, हर चीज याद कर लीजिएगा, ठीक है। कभी आप अकेले बैठिए तो फेसबुक व्हाट्सएप से दूर हटके यही चीज सोचिए, व्हाट इज स्पेसिफिक मास। देखिए, charge per unit mass is known as specific mass. Charge per unit mass is known as specific mass. क्यों बोला गया भाई, जरा समझिएगा, इस इक्वेशन को ध्यान से देखिए। बाय इक्वेशन वन, सावधान, कुछ बताना मैं चाहता हूं। बाय इक्वेशन वन, अगर मैं यहां से Q अपान M निकालता हूं तो क्या निकलता है? अ, थोड़ा मैथमेटिक्स है, इसको M अपान Q निकालेंगे तो आएगा बी आर अपान V, तो Q अपान M निकलेगा V अपान बी आर। इसका मतलब क्या हुआ कि velocity और रेडियस किस पर डिपेंड करती है? Q अपान M पर डिपेंड करती है। जैसे मैं आपसे कहूं <clears throat> फॉर इलेक्ट्रॉन, जरा समझिएगा, आप कुछ बताना मैं चाहता हूं। फॉर इलेक्ट्रॉन, फॉर प्रोटॉन, देखो इलेक्ट्रॉन का स्पेसिफिक मास होता है E upon mass of electron, proton का स्पेसिफिक मास होता है E upon mass of proton. अब बताओ इसमें स्पेसिफिक मास किसका ज्यादा है? क्योंकि उसका मास कम होता है। तो specific mass of electron is greater than specific mass of proton. तो इसका मतलब ये वैल्यू भी इलेक्ट्रॉन के लिए ज्यादा होगी और प्रोटॉन के लिए कम होगी। समझ में आई बात नहीं आई है? तो आपकी जो रेडियस होती है वो velocity, आपने अभी क्या कहा, ज्यादा velocity से एंट्री करोगे तो आपको ज्यादा रेडियस कवर करनी पड़ेगी, यही बोला हमने। हमने कहा ज्यादा velocity से जाओगे तो ज्यादा रेडियस कवर करनी पड़ेगी, लेकिन आपका मास और आपका चार्ज भी उस रेडियस को बैलेंस करता है, ठीक है। तो अगर आपसे कहा जाए कि रेडियस ऑफ द पाथ किस पर डिपेंड करता है, velocity पर करता है, या एक ऑप्शन दिया स्पेसिफिक चार्ज पे करता है, तो आप कहेंगे स्पेसिफिक चार्ज पे करता है, क्योंकि स्पेसिफिक चार्ज जो है अगर चेंज हो जाएगा तो आर चेंज हो जाएगा। इसको नोट करिए, इंपॉर्टेंट चीज है, ये ध्यान रखिएगा। <clears throat> स्पेसिफिक चार्ज बहुत पूछा जाता है, इस पर बहुत न्यूमेरिकल आते हैं, छोटी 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 बातें पूछी जाती हैं, तो उसमें दिमाग लगाना पड़ेगा, चार्ज किसका ज्यादा, मास किसका ज्यादा, उसको देखना पड़ता है। जैसे हीलियम की बात करें तो हीलियम में कितना चार्ज होता है, कितना मास होता है, उसको प्रोटॉन से तुलना करो, कंपेयर करने को बहुत आता है। अब जरा समझिएगा, हमने अभी कहा कि अगर कोई चार्ज किसी magnetic field के पैरेलल चलता है तो उस पर कोई force नहीं लगता, यही बोला ना हमने। हमने कहा अगर पैरेलल चलेगा तो उस पर कोई force नहीं लगेगा। जल्दी बोलिए, यही बोला है ना। तो इसका मतलब क्या हो, चलेगा नहीं? चलेगा, सीधे चलेगा, ठीक। अच्छा, हमने कहा अगर परपेंडिकुलर चलेगा तो वो सर्कुलर पाथ में मूव करेगा, जिसकी रेडियस हमने बताई M V upon Q B. अच्छा, अगर मान लिया चार्ज किसी magnetic field से थीटा एंगल बनाते हुए चले तब क्या होगा? तो एक नोट लिखिएगा, if charge is moving, if charge is moving by making angle theta with magnetic field, if charge is moving by making angle theta with magnetic field, हम एक्चुअली में पाथ निकालना चाहते हैं कि इस केस में चार्ज का पाथ कैसा होगा। देखो ध्यान से, ये magnetic field है बी और कोई charge particle है इस magnetic field से, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है, और ये magnetic field इधर है, और ये magnetic field से we velocity से चल रहा है थीटा एंगल बनाते हुए। तो इस velocity के दो कंपोनेंट होंगे, एक कंपोनेंट होगा magnetic field के पैरेलल, सॉरी हाँ पैरेलल, और एक होगा magnetic field के परपेंडिकुलर। होगा कि नहीं होगा? तो जो magnetic field के पैरेलल कंपोनेंट होगा वो क्या होगा? V cos theta, और magnetic field के परपेंडिकुलर होगा वो क्या होगा? V sin theta. इस कंपोनेंट की वजह से कैसे चलेगा? सर्कुलर पाथ में, और इस कंपोनेंट की वजह से सीधे चलेगा। अब आप सर्कुलर पाथ में भी घूमो और सीधे भी आगे ही बढ़ो तो कैसे चलोगे? ऐसे चलोगे। ये ये इसको क्या कहते हैं?
हेलिकल, स्पाइरल टाइप का होता है हेलिकल, तो वो हेलिकल पाथ में मूव करेगा, ठीक है। तो आपको लिखना पड़ेगा because of this velocity it will move in a circular path and because of this velocity it will move in a straight line, और due to the effect of these two velocity the particle will move in a helical path. अच्छा, अब उस जो आपका सर्कुलर पाथ है उसके रेडियस क्या होगी? <clears throat> हमने कहा M V upon Q B, तो एम वी कौन सा लिया जाएगा? Because of which the particle is moving in circular path, V perpendicular upon Q B. तो एम वी बोले तो V sine theta upon Q B, ये रेडियस हो गया। अब जरा समझिएगा, सर्कुलर पाथ में मूव करता हुआ पार्टिकल आगे बढ़ रहा है, स्पाइरल टाइप का हेलिकल पाथ, एक पूरा चक्कर कंप्लीट करने में देखो यहां से चला ऐसे ये और ये यहां पहुंचा ऐसे, ये दूसरा चक्कर हो गया। तो यहां से लेकर के यहां तक को हम क्या कहते हैं? पिच। आपने स्क्रू में पढ़ा होगा, जब स्क्रू चलता है तो गोल घूमता है और आगे भी जाता है, तो एक चक्कर पूरा करने में जितना वो आगे जाता है उसको पिच कहते हैं। तो यानी कि हेलिकल पाथ में मूव करते हुए एक पूरा चक्कर पूरा करने में पार्टिकल जितना आगे बढ़ता, बढ़ जाता है उसको पिच कहते हैं। तो एक सब हेडिंग डालिए। हाँ बताइए, कुछ पूछ रहे हैं क्या? हाँ, हम्म, force होगा, फो, नहीं force होगा नहीं, वाई एक्सिस के कंपोनेंट ये वाला चल रहा है, इसकी वजह से कोई force नहीं लग रहा है, इस वजह से उसको सीधे आगे बढ़ रहा है। भाई force का मतलब होता है आप कहीं चल रहे हो, ठीक है, तो आप चुपचाप चलते रहो, आपको कोई अगर force लगेगा तो आप एक्सेलरेट हो जाओगे ना। हाँ, तो एक्सेलरेट नहीं हो रहा। अच्छा देखिए, जब परपेंडिकुलर force लग रहा था तो उसकी velocity चेंज हो रही थी, तो वो एक्सेलरेट हो रहा था। सही कह रहा हूं नहीं कह रहा हूं? तो आप लिखिएगा पिच। पिच क्या होगा? The distance लिख लीजिएगा, the distance travelled by the particle, the distance travelled by the particle in the direction of magnetic field, in the direction of magnetic field in one complete circle, in one complete circle is called pitch, <clears throat> is called pitch. Pitch word कहीं और भी आपने सुना है?
साउंड में सुना है। एक होती है श्रिल आवाज, एक होता है मोटी आवाज, ठीक है। तो कहते हैं उसकी पिच कम ज्यादा होती है, है ना, ठीक, वो यहाँ है नहीं, मैंने ऐसे पूछा। तो पिच अगर हम बोलें तो पिच बोले तो डिस्टेंस, और डिस्टेंस इज इक्वल टू होता है velocity इनटू टाइम। तो velocity यहां कौन सी लेंगे? पैरेलल कंपोनेंट, जिसकी वजह से वो पार्टिकल आगे बढ़ रहा था, और टाइम कौन सा लेंगे? टाइम पीरियड, जिसकी वजह से पूरा सर्कुलर पाथ में वो मूव कर रहा है। तो parallel component v cos theta, और टाइम पीरियड का फॉर्मूला आपने क्या बताया? Two pi m upon q b, तो two pi m upon q b. तो ये पिच का फार्मूला होता है। ये न्यूमेरिकल में डिस्टर्ब करता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब आते हैं Lorentz force पे। लिखिए Lorentz force, Lorentz force. देखिए जरा पहले मैग्नेट इलेक्ट्रिक फील्ड को समझ लेते हैं। देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, जैसे ये दो प्लेटें हैं, ये पॉजिटिव प्लेट है, ये नेगेटिव प्लेट है। इलेक्ट्रिक फील्ड प्लस से दूर माइनस की ओर होता है। कोई charge particle यहां एंट्री किया, मैं मान लेता हूं पॉजिटिव charge particle entry किया, तो ये एंट्री जैसे इसके अंदर करेगा वैसे नेगेटिव प्लेट इसको घुमाएगी, फोर्स लगाएगी, और ये ऐसे आके अल्टीमेटली वो इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्शन में हो जाएगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करता है? इलेक्ट्रिक फील्ड चार्ज में फोर्स लगाता है और उसको अल्टीमेटली क्या करना चाहता है, अपनी डायरेक्शन में करने की कोशिश करता है, ठीक है। तो आपने पढ़ा होगा पाथ ऑफ charge particle, वो ये जो पाथ होता है इसको हम क्या कहते हैं, पैराबोलिक। अल्टीमेटली वो इधर आ जाता है। अच्छा, magnetic field क्या करता है? Magnetic field charge particle को सर्कुलर पाथ में मूव कराता है, ठीक है। अगर दोनों फील्ड कहीं पर हैं तो पाथ कैसा होगा, पार्टिकल कैसा बिहेव करेगा और उससे हम क्या निकाल सकते हैं, उसको हम बताने जा रहे हैं। लिखिए Lorentz force. लॉरेंस साहब ने कहा कि अगर कोई charge particle किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में भी है और magnetic field में भी है, दोनों फील्ड वहां पर प्रेजेंट है, तो उस पर एक फोर्स लगता है। तो लिखिएगा force acting on a particle due to electric field, force acting on the particle due to electric field उस फोर्स को लिखा हमने एफ ई, तो क्या होगा? क्यू इंटू ई। ये किधर लगता है? ये फोर्स किस डायरेक्शन में लगता है? In the direction of along magnetic field लगता है ना, along sorry electron along electric field. हमने अलोंग बोला है, अलोंग में वो उसकी डायरेक्शन में भी हो सकता है और एंटी भी हो सकता है, क्योंकि पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज पर डिपेंड करता है। और force acting due to magnetic field, F B मान लो या एफ एम मान लो, क्या होता है ये? Q V B, theta 90 degree हमने माना है। ये किधर लगता है? Perpendicular to V and B both. हाँ, तो नेट फोर्स जो लग रहा है, net force acting on the charge particle हो जाएगा F is equal to F E plus F M. जानबूझ के वेक्टर लगा रहा हूं मैं, तो Q E plus Q V cross B कर दो, ऐसा करो वेक्टर ड्रॉ we cross B, जानबूझ के लिख रहा हूं समझाने के लिए। क्यू कॉमन ले लिया, ई क्रॉस क्या लिख रहा हूं, E plus V cross B. समझ में आई बात? अब जरा इस charge particle की बेचारे की स्थिति देखिएगा। आप इलेक्ट्रिक फील्ड में गए, चार्ज ने कहा, चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड क्या कहता है, सीधे चलो चलो अब उधर जाओ, और मैग्नेटिक क्या कह रहा, घूमो इधर। अब आपसे एक इंस्ट्रक्शन कहा जा रहा है ऐसे ऐसे घूमो, और दूसरा टीचर डंडा लिए सीधे जाओ, तो आपकी स्थिति क्या होगी? घूमोगे कि सीधे जाओगे? बड़ी अजीब स्थिति हो जाएगी ना उसकी, नहीं हो जाएगी। अब ये इसकी स्थिति यहां पर क्या हो रही है उसी को मैं समझाने जा रहा हूं। देखो ध्यान से, <clears throat> मैं इस रब कर दूं ऊपर वाली चीज, जरा इसकी स्थिति देखिए, बेचारे की बहुत परेशान है, हमसे कह रहा भाई साहब क्या करें, हमने कहा चिंता मत करो, तुमको मैं रास्ता बताता हूं। देखो ध्यान से, <clears throat> ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है, है ना। एक्स के along unit vector I cap होता है, वाई के अलांग जे कैप होता है और जेड के अलांग के कैप होता है। हमने फिलहाल इलेक्ट्रिक फील्ड को माना है इधर और magnetic field को माना है इधर। अगर मैं कंपोनेंट फॉर्म में लिखता हूं तो ई वेक्टर को लिख सकते हैं ई आई ई जे कैप और बी वेक्टर को लिख सकते हैं बी के कैप, ठीक है। और charge particle इधर चल रहा है velocity v से, तो v को हम मान सकते हैं वी आई कैप, सही कह रहा हूं मैं।
अब देखिए जो इस पर इलेक्ट्रिक force लगेगा, जो इस पर इलेक्ट्रिक force लगेगा, इलेक्ट्रिक force, उसका फार्मूला क्या होता है? Q into E, Q into E, E मतलब अच्छा इसकी डायरेक्शन क्या होगी? इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में होगी, तो इसका value Q into A into J cap हो जाएगा। हाँ करते रहिए, यानी कि इलेक्ट्रिक force इधर जे की तरफ लग रहा है, एफ ई कह सकता हूं मैं। जो magnetic force लग रहा है इस पर, एफ, एफ एम मान लो, वो क्या होता है? क्यू वी क्रॉस बी, मत एक क्यू पे नहीं होगा, यानी क्यू वी बोले तो V I cap, cross B बोले तो बी के कैप, यानी कि Q V B I cross K, I cross K की वैल्यू क्या होती है? आई क्रॉस के। अब ये नहीं कहना याद है, मतलब पक्का कंफ्यूजन जिनको समझ लें, जिनको कंफ्यूजन समझ लें, एक सर्कल बनाओ और एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज किसी भी डायरेक्शन में आई जे के लिख दो, आई जे के लिख दो। अगर आप <clears throat> इस डायरेक्शन में चलोगे, आई क्रॉस जे करोगे तो के आएगा, जे क्रॉस के करोगे तो आई आएगा, अगर उल्टा चलोगे आई क्रॉस के करोगे तो माइनस जे आएगा, ठीक है। तो चूंकि आई क्रॉस के किया है आपने, उल्टा किया है, तो ये माइनस जे आएगा, तो Q V B minus J cap. अब जरा आप बताइए आपकी वैल्यू जो magnetic force की है वो किस डायरेक्शन में आ रही है? Just opposite to Y axis आ रही है, यानी कि मैं कह सकता हूं बिल्कुल इसके अपोजिट magnetic force लग रहा है, नहीं लग रहा है? अगर मैं ये ना बताता तो अभी तक आप ये जान रहे थे, मैं इधर वी दिखाता था, इधर बी, इधर वो दिखाता था force. वेक्टर के मेथड से मालूम हो जाएगा कि माइनस जे जाए या प्लस जे जाए। अब जरा समझिएगा ये दोनों force कैसे हैं, अपोजिट। ये कह रहा है इधर चल, ये कह रहा है इधर चल। अगर दोनों फोर्सेस, और वो चल किधर रहा है, इधर। अब आप सीधे चल रहे हैं, मैं हाथ पकड़ के इधर घसीट रहा हूं और एक इधर घसीट रहा है, और दोनों force इक्वल हैं, तो इधर की ओर नेट force कितना लग रहा है, तो आप किधर चलते रहेंगे, क्यों? आप तो इधर चल रहे थे, इधर तो हम रोक नहीं रहे हैं आपको। आपके इधर के मोशन को कौन रोक रहा है? रोक रहा है उधर तो मैं रोक नहीं रहा हूं ना, आपको इधर घसीट रहा हूं, उधर आपस में फोर्स जीरो हो गया जाकर के, तो आप सीधे चलेंगे। यानी आपको सीधे चलाए रखने के लिए हम ऐसा कर सकते हैं कि इन दोनों फोर्सेस को अगर मैं इक्वल कर दूं, इफ ऐसा मैं कर दूं कि ये F M is equal to F E कर दूं, अगर मैं कर दूं तो आप सीधे चलते रहेंगे। इसको कहते हैं velocity selector. क्या कहते हैं? अब हेडिंग डाल लीजिए velocity selector, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है velocity selector. हमने जानबूझ के अभी हेडिंग नहीं डलवाई थी कि आप हेडिंग में पड़े रहेंगे, सोचते रहेंगे क्या बोल रहा है ये, इसलिए वहां हमने बोला नहीं था। अब समझ में आ गई बात नहीं आ गई कि आपको सीधे हम चला सकते हैं। अच्छा, एफ एम की वैल्यू क्या है? अब मैं डायरेक्शन की बात नहीं कर रहा हूं, मैं मैग्नीट्यूड की बात कर रहा हूं केवल, क्योंकि डायरेक्शन मेरी क्लियर हो गई है। एफ एम की वैल्यू क्या है? क्यू वी बी, और इसकी वैल्यू है क्यू ई। क्यू क्यू कट गया, यानी V is equal to E upon B. Actually में सिलेक्ट कैसे करना पड़ेगा, देखो ध्यान से, ये सिलेक्ट कैसे किया जाता है? इलेक्ट्रिक फील्ड और magnetic field का रेशियो निकाला जाता है, नहीं समझे? जैसे मान लिया आप एक charge particle हैं, हम चाहते हैं आप इधर सीधे चलो चलो, हम कहेंगे बेटा इधर जाओगे तो मैग्नेटिक ज्यादा मिलेंगे और इलेक्ट्रिक ज्यादा मिलेंगे, वो दोनों तुमको खींचेंगे। तो बोले हम तो मम्मी नहीं जाएंगे, मतलब मम्मी ने अगर कहा, मैंने नहीं कहा, अब मम्मी मैं अपने लिए नहीं कह रहा हूं। अब समझिएगा मैंने आपको क्या velocity दी, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड 50 था, magnetic field 10 था, तो वैल्यू कितनी आई? 5। मैं आपको 5 मीटर पर सेकेंड की रफ्तार से इधर भेजूंगा। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? इलेक्ट्रिक फील्ड उसको मालूम है, magnetic field उसको मालूम है, उसका रेशियो निकाल लेंगे, जो रेशियो आएगा उतनी ही velocity आपको दे देंगे एक्स के अलांग, तो आप स्ट्रेट एक्स के अलांग चले जाओगे, ये दोनों दादा आपका कोई बाल बांका नहीं कर पाएंगे, ये नेट force जीरो हो जाएगा। मेरी बात समझ में आई? नोट कर लीजिए। यानी it acts at velocity selector. अब अगर वो कहें कि ये जो कंसेप्ट है इसमें ये किस तरह एक्ट करता है, तो ये velocity selector तरह एक्ट करता है। हम ऐसा सिस्टम दे देते हैं कि वो एक स्ट्रेट लाइन में चार्ज चल सकता है अगर हम चलाना चाहें तो। ये लफड़ा समझ में आ रहा है, बहुत लफड़ेदार है, मतलब बहुत, एक तो चार्ज भी है, लफड़ा तो है, लेकिन थोड़ा सा फिजिकल Physics की भाषा में इसको फील करिएगा, मतलब जिस, जिसको कहते हैं एक्सपीरियंस करना, याद करना तो बात अलग की बात है। ये बात समझ में आ रही ना कुछ कि ऐसा हो सकता है?
<clears throat> वेक्टर से फील हो गया होगा कि अगर ऐसा हम कर दें तो ऐसा हो सकता है। अब लिखिए, हो गया ये। अब हमने कहा कि भाई कोई charge particle magnetic field में चलता है तो उस पर फोर्स लगता है, तो क्या charge particle बिल्कुल साइकिल लेकर के खुले मैदान में भागता है? कहाँ चलता है वो, कैसे चलता है? हम charge particle को चलाएंगे, हमने एक तार में एक वायर लिया, जरा समझ, एक वायर लिया और वायर में एक बैटरी लगा दी, और बैटरी लगा करके हमने क्या किया, charge particle को हमने, अ, एक ड्रिफ्ट velocity दे दी, ड्रिफ्टिंग करना शुरू कर दिया charge particle ने। जनरली ड्रिफ्टिंग इलेक्ट्रॉन करता है, प्रोटॉन एक तो बड़ा हैवी होता है और खा पी के पड़ा रहता है केवल। अब इलेक्ट्रॉन ड्रिफ्ट करने लगे और उस वायर को हमने जाके magnetic field में रख दिया। जैसा कि हम जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन मतलब charge particle, और charge particle in the magnetic field it will experience the force. और अगर चार्ज किसी वायर में एक डायरेक्शन में चलेंगे तो वो हो जाएंगे करंट, यानी उस वायर पे फोर्स लगेगा तो उसको कहेंगे, अ, फोर्स आने करंट कैरिंग कंडक्टर। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है भाई? सब पे फोर्स लग रहा है, हमने सभी चार्जेस को एक डायरेक्शन में चेक कर दिया तब भी तो फोर्स लगेगा। और वो जो फोर्स, अब चूंकि charge particle किसके अंदर है, उस वायर के अंदर है, तो बेचारे वायर पर फोर्स लगेगा। तो अगली हेडिंग है force on current carrying conductor, force on current carrying conductor. एक कॉइल भी हो सकता है, इसलिए यहां पर कंडक्टर लिख दूं। देखो ध्यान से, ये एक कंडक्टर है, इस पे इलेक्ट्रॉन है, हमने इसको अलग से बैटरी जोड़ रखी है, वो मैं दिखा नहीं रहा हूं। और इस पर हमने इलेक्ट्रॉन को एक ड्रिफ्ट velocity दे रखी है, इलेक्ट्रॉन को हमने ड्रिफ्ट velocity दे रखी है, और इसकी लेंथ कंडक्टर की एल है और इसका area of cross section A है। हमने इसको ड्रिफ्ट velocity दी कैसे, बैटरी से, उसे हमको मतलब नहीं, इसलिए हम बैटरी अप्लाई दिखा नहीं रहे इसमें। अच्छा, तो इसमें जो करंट फ्लो हो रही है वो आई बराबर क्या होता है, एन ई ए वी डी, ये हम पढ़ चुके हैं। N is the number of electron per unit volume, पढ़ा है ना आपने। अब हर एक इलेक्ट्रॉन पे एक फोर्स लगेगा। अगर यहां magnetic field है मान लिया, हम दिखा नहीं रहे जानबूझ करके, अगर मैं मान लेता हूं यहां magnetic field है, ये magnetic field है, तो हर एक इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगेगा। तो force acting on one electron. अभी हम डायरेक्शन नहीं दिखा रहे हैं, अभी हम बताएंगे कैसे निकालेंगे आप। वन इलेक्ट्रॉन, उसको मान लिया एफ डैश, फॉर्मूला तो क्या था, Q V B sine theta. तो क्यू हो गया इलेक्ट्रॉन का चार्ज, वी हो गया इलेक्ट्रॉन की ड्रिफ्ट velocity, और बी हो गया बी, और साइन थीटा, साइन 90 यहां पर है, तो ये साइन 90 आ गया। तो एक इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लग रहा है E into V D into B. अब बताओ इस कंडक्टर के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन हैं, <clears throat> total electrons in the conductor कितने हैं बताओ, कितने हैं, गिनने पड़ेंगे। हम्म, इसमें एक इलेक्ट्रॉन है, कंडक्टर बेचारा करेगा यार हम कंडक्टर हैं, हैं? हाँ बताओ कितने इलेक्ट्रॉन हैं। कुछ और लोग भी बोलते नहीं है, क्या बात है, सुना करते हैं केवल। ये बातें अच्छी नहीं लगती उसको मालूम है। <clears throat> ये बातें अच्छी नहीं लगती। पढ़ाई देखा होता नहीं, जैसे भगवान ने जो हमारा नेचर दिया, हमको भूख अपने आप लगती है, खाना खाना पड़ेगा, पानी पीना पड़ेगा, लेकिन पढ़ना अपने आप नहीं लगता कि कहीं पार्टी से आए एकदम से पढ़ने का मन हुआ, अरे दादा Physics का जो चैम्बर था खाली, मम्मी जल्दी Physics की किताब लो, ऐसा नहीं होता ना, वो करना पड़ता है। तो कुछ और लोग भी इंगेज रहा करें। बताइए टोटल कितने इलेक्ट्रॉन हैं, जरा समझिएगा। ये एन क्या है, अरे देखो देखो नहीं, थोड़ा देखिए लॉजिकल बनी है, देखिए Physics है, फील करिए, रटने से काम नहीं चलेगा। रटने, अगर रट्टाफिकेशन से कोई मास्टरी करेगा, करने लगे तो समझ में नहीं आता है। ये बताओ एन क्या यहां पर है, number of electron per unit volume. अब बताओ इस पूरे कंडक्टर का वॉल्यूम कितना है, ए इंटू एल, हमने ए मान रखा है ना, तो यानी इसका वॉल्यूम तो ए इंटू एल है, और अगर एक वॉल्यूम में इलेक्ट्रॉन की संख्या एन है तो N into A into L है। एक इलेक्ट्रॉन पे इतना फोर्स लग रहा है, तो जब टोटल इलेक्ट्रॉन पे फोर्स हम निकालेंगे तो ये पूरे कंडक्टर पे फोर्स होगा कि नहीं होगा। तो अगर मैं निकालूं force acting on whole conductor, कहना मैं चाहता हूं force acting on whole electrons, लेकिन इलेक्ट्रॉन कंडक्टर के अंदर हैं तो जब मैं उनको खींचूंगा तो कंडक्टर पूरा खींचेगा ना। तो F is equal to एक इलेक्ट्रॉन पे force into number of electrons. <clears throat> ये हमको क्या लिखा है, एफ डैश, ये लिखा है E into V D into B into N into A into L. अब ये चीज एक साथ लिख दो, एन अलग कर दो, ई ए वी डी अलग कर दो और बी अलग कर दो, एल अलग कर दो, तो ये आपका आई बी एल हो गया, एफ आई बी एल।
अगर मैं यहां पर साइन थीटा, अच्छा पहले लिखा लिखा दूं, अगर मैं इसमें साइन थीटा लिख देता तो यहां पर I B L sine theta हो जाता। अभी फिलहाल तो 90 लिख रहा हूं मैं। अगर मैं यहां साइन थीटा लिख के चलो साइन थीटा लिख दो, ज्यादा ठीक रहेगा, नहीं बाद दिक्कत होगी। साइन थीटा तो यहां पर आ जाएगा, कहाँ गया साइन थीटा, तो यहां साइन थीटा भी कर दूं, <clears throat> ये बी क्रॉस एल हो जाएगा, पक्का कर दो बी क्रॉस एल। कुछ फील हुआ? अच्छा, अब मैं जो फील कराने जा रहा हूं वो ज्यादा फील होगा, जरा समझिएगा। मैं इस मेथड को चेंज कर रहा हूं, देखो ध्यान से। इस कंडक्टर में क्यों चार्ज फ्लो हो रहा था, वीडी velocity थी, तो उस पूरे कंडक्टर पे फोर्स क्या लगता है, क्यू वीडी क्रॉस बी। कोई दिक्कत? कर सकता हूं इसको, कर सकता हूं ना। अगर मैं इसको टी से डिवाइड कर दूं, टी से मल्टीप्लाई कर दूं, कोई दिक्कत होगी आपको? चल चलिए अच्छी बात है, दिक्कत नहीं हो रही। जो और लोग भी सुन रहे हैं हमको, उनको भी दिक्कत है नहीं। अरे बोले क्या दिक्कत है यार, डिवाइड करते रहो, कोई दिक्कत नहीं, डिवाइड को चाहे मल्टीप्लाई। अभी मैं कुछ नहीं बोल रहा हूं आपसे। क्यू बाई टी, और इस टी को ले आओ वी डी के साथ, तो बेटा यहां बैठो जाकर के, वहां तुम्हारे चाचा बैठे हुए हैं। ये क्या है, कंडक्टर को एक कंडक्टर में एक जगह से दूसरी जगह तक जाने में अगर टी टाइम लगा था, तो एक्चुअली है क्या ये एल है ना। यह कंडक्टर था, इलेक्ट्रॉन यहां से यहां आया, एल लेंथ कवर की थी, टी टाइम लगा था, उसकी velocity वीडी थी, तो वीडी इंटू टी एल है ना, तो I into L cross B है कि नहीं है? नहीं है। तो और क्या हम बोल रहे थे, यही तो बोल रहे थे ना। तो आप कहेंगे ये काहे पूरा ड्रामा बता रहे थे भाई, यही बता देते शॉर्ट में। ये न्यूमेरिकल में दिक्कत आपको करेगा ना। अगर उन्होंने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन का लफड़ा पाल दिया वहां पर कंडक्टर में, तो फिर वो जो अगर यहां से आपको न्यूमेरिकल उठा लिया उन्होंने तो दिक्कत करेगा ना, इसलिए बताना जरूरी था। और ये इसलिए बताया था, बताया कि हो सकता है कहीं पर आपको कुछ ऐसा दिया हो तो आपको मालूम होना चाहिए। नोट करिए इसको। <clears throat> और आप अगर मैग्नीट्यूड निकालना चाहें तो I B L sine theta. अब अगर मैं बी की यहां पर डायमेंशन निकालना चाहूं तो ये बड़ा सस्ता फार्मूला बन गया, बी बराबर एफ अपान आई एल, और बड़ा सस्ता है न्यूटन पर एम्पियर मीटर। तो हम डायमेंशन भी निकाल सकते हैं यहाँ पर। चूंकि टेस्ला से निकालने में दिक्कत थी, टेस्ला एक थी तो एसआई यूनिट, लेकिन वो थोड़ा सा दिक्कत वहां वैल्यू कर रही थी।